नमस्कार, मैं प्रिया धारा धरती इस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। भारत में कोरोना संक्रमण के नए मामलों में पिछले 24 घंटे में मामूली कमी आई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना के तीन लाख तैंतीस हजार पांच सौ तैंतीस नए मामले सामने आए हैं। ये कल के मुकाबले चार हजार एक सौ इकहत्तर कम है। वहीं दैनिक संक्रमण दर में मामूली वृद्धि हुई है। यह सत्रह दशमलव दो दो प्रतिशत से ऊपर सत्रह दशमलव सात आठ प्रतिशत हो गया है। प्रोविडेंट फंड लेने वालों के लिए बजट में खुशखबरी मिल सकती है। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि आगामी बजट में सरकारी टैक्स फ्री प्रोविडेंट फंड की लिमिट को बढ़ाकर पांच लाख रुपए तक कर सकती है। आजकल सोशल मीडिया पर गोरखा जवान का एक खुखरी डांस खूब वायरल हो रहा है। वैसे तो सोशल मीडिया पर तमाम तरह के वीडियोस अक्सर वायरल होते रहते हैं, लेकिन ये वीडियो अपने आप में बेहद ही शानदार है। वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक जवान खुखरी लेकर किस तरह डांस कर रहा है। वो डांस करते करते जिस तरह से खुखरी को घुमा रहा है, उसका बैलेंस देखते ही बनता है। वो परंपरागत तरीके से बेहद ही खूबसूरत डांस करता है। पिछले दिनों मुस्लिम नेताओं द्वारा कथित तौर पर दिए गए नफरत फैलाने वाले बयान के खिलाफ हिंदुओं के लिए समान सुरक्षा की मांग करते हुए एक हिंदू संगठन ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। हिंदू संगठन ने इस मामले में हस्तक्षेप की मांग की है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने धर्म संसद में हिंदू धार्मिक नेताओं द्वारा कथित तौर पर दिए गए नफरत फैलाने वाले बयान के खिलाफ उत्तराखंड केंद्र और दिल्ली पुलिस से हरिद्वार और दिल्ली से जवाब मांगा है। यूक्रेन और रूस पर की गई बयानबाजी को लेकर आलोचनाओं के घेरे में आए जर्मन नौसेना के प्रमुख के एच एम शॉन बाख ने शनिवार देर रात इस्तीफा दे दिया। शुक्रवार को भारत में आयोजित एक कार्यक्रम में बोलते हुए वाइस एडमिरल शॉन बाख ने कहा था कि यूक्रेन क्रीमिया प्रायद्वीप को फिर से हासिल नहीं कर सकेगा, जिसे रूस ने 2014 में कब्जा कर लिया था। कश्मीर के गुलमर्ग तथा अन्य स्थानों में बीती रात हल्की बारिश हुई है और घाटी की अधिकतर जगहों पर न्यूनतम तापमान जमाव बिंदु से ऊपर रहा है। दिल्ली में 22 जनवरी तक अड़सठ मिलीमीटर बारिश हो चुकी है, जो उन्नीस सौ पंचानवे के बाद से सर्वाधिक है। उन्नीस सौ पंचानवे में उनहत्तर दशमलव आठ मिलीमीटर बारिश हुई थी और सफदरजंग वेधशाला में शनिवार को सुबह आठ बजे तक पांच मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। गणतंत्र दिवस पर यूपी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सरकार अच्छे आचरण वाले उम्रदराज और गंभीर बीमारियों से पीड़ित सौ कैदियों को रिहा करेगी। साठ साल की उम्र पार कर चुके, सोलह साल की उम्र पूरी करने वाले और गंभीर बीमारी वाले इसके पात्र होंगे। शासन ने जेल मुख्यालय द्वारा भेजे गए पात्र कैदियों की फाइल परखी है। वहीं शासन अब अगली बैठक में चयनित पात्र कैदियों की सूची राज्यपाल को भेजेगा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने India गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा स्थापित करने के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फैसले का स्वागत किया है। इसके साथ ही उन्होंने देश के प्रति नेताजी के अविस्मरणीय योगदान को भुलाने के लिए कांग्रेस की आलोचना की है। गृहमंत्री ने ट्वीट कर कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐतिहासिक India गेट पर नेताजी की भव्य प्रतिमा स्थापित करने की घोषणा की है। पूरे देश के लिए ये बहुत अच्छी खबर है। पिछले दिनों अरुणाचल प्रदेश में लापता हुआ एक सत्रह साल का लड़का चीन में मिला है। पीआरओ रक्षा तेजपुर लेफ्टिनेंट कर्नल हर्षवर्धन पांडे ने बताया है कि चीन सेना की तरफ से सूचित किया गया है कि उन्हें लड़के के बारे में पता चल गया है। वो इस समय चीनी आर्मी के पास है और उनकी वापसी के लिए कानूनी प्रक्रिया का पालन किया जा रहा है।
सैनिक स्कूल संबद्धता को लेकर चल रही योजनाओं को लेकर रक्षा मंत्रालय ने शनिवार को कहा कि इस योजना के लिए तेरह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के स्कूलों की प्रतिक्रिया कमज़ोर रही है और इस मामले में एक सक्रिय अभियान चलाने की ज़रूरत है। मंत्रालय ने एक बयान में कहा है कि ये तेरह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश गोवा, मणिपुर, मेघालय, सिक्किम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, नई दिल्ली, अंडमान और निकोबार, चंडीगढ़, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, लद्दाख और जम्मू कश्मीर है। भारत ने एक बार फिर बड़ी उपलब्धि हासिल की है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा खीरा निर्यातक बनकर उभरा है। अप्रैल अक्टूबर में 114 मिलियन डॉलर से अधिक खीरा का और ककड़ी का निर्यात किया गया है, जबकि 2020-21 में 200 मिलियन डॉलर से अधिक निर्यात किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कई जिलों ने कुपोषण पर बहुत अच्छा काम किया है तो कुछ जिलों ने पशुओं के टीकाकरण पर बहुत काम किया है। उन्होंने कहा कि बिहार में जहाँ 30 प्रतिशत पीने का शुद्ध पानी उपलब्ध था, वहाँ पर आज 90 प्रतिशत तक नल से शुद्ध पानी पहुँच रहा है। छत्तीसगढ़ के सुकमा जैसे इलाके में नब्बे फ़ीसदी टीकाकरण हो गया है। कोरोना महामारी के दौरान स्वास्थ्य सेवाओं और फार्मा कंपनियों को काफ़ी बढ़ावा मिला है। कई फार्मा कंपनियाँ अरबों का व्यापार कर रही है। इसी कड़ी में डोलो 650 टैबलेट के निर्माता कंपनी भी शामिल है। महामारी के दौरान ज़्यादातर डॉक्टर्स की पर्ची में यह दवा शामिल है। पिछले कुछ हफ़्ते में ओमिक्रोन के मामले बढ़े हैं, जिसके बाद सोशल मीडिया पर फिर से डोलो 650 की चर्चा तेज हो रही है। डोलो पर मीम्स और पोस्ट भी शेयर किए जा रहे हैं। कोविड नाइन्टीन महामारी डोलो छह की तीन सौ पचास करोड़ गोलियाँ बिकी हैं। कोरोना वायरस और उनके नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों और इसकी वजह से लागू प्रतिबंधों के कारण न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री जेसिंडा अर्डर्न को अपनी शादी रद्द करनी पड़ी है। न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री जेसिंडा अर्डर्न ने कहा है कि मैंने अपनी शादी को टाल दिया है। अगर किसी और के साथ भी ऐसा हुआ है तो मेरी हमदर्दी उसके साथ है। अगर आप सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो आपके लिए एक सुनहरा मौका है। Securities and exchange board of India की तरफ़ से असिस्टेंट मैनेजर समेत कई पदों पर आवेदन की प्रक्रिया 24 जनवरी 2022 तक जारी रहेगी। अगर आपने इस पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं किया है तो आप आपके पास अभी भी अप्लाई करने का मौका है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के दौरान भाजपा नेता अनुराग ठाकुर ने इस बार फिर समाजवादी पार्टी पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि 10 मार्च के समाजवादी पार्टी ईवीएम पर आरोप लगाएगी और उन्होंने आज वो कहते हैं कि ये नया एसपी यानी कि समाजवादी पार्टी है, लेकिन मैं कहना चाहता हूँ ये वही सच है जिससे जनता खफा है और 10 मार्च को अखिलेश जी कहेंगे ईवीएम बेवफा है। दिल्ली हरियाणा सीएम के पास टीकरी कला स्थित नेताजी सुभाष चंद्र बोस को संबोधन स्थल देश आज़ाद होने के बाद ये दोनों राज्यों के सीमावर्ती गाँव के ग्रामीणों के बीच तीर्थ स्थल के रूप में कई यादें संजोए हुए हैं। यहाँ प्रतिवर्ष तेईस जनवरी को उनकी जयंती के अवसर पर ग्रामीण उन्हें याद करने पहुँचते हैं। इतना ही नहीं, ग्रामीणों की आस्था को देखते हुए दिल्ली सरकार ने इस स्थल को आज़ाद हिंद ग्राम के रूप में विकसित कर दिया है, जिसमें उन, उनसे जुड़ी तमाम जानकारियाँ उपलब्ध है। बीते कुछ हफ़्ते से सुस्त पड़े आईपीओ बाज़ार में एक बार फिर से हलचल लौटने वाली है। लाइफस्टाइल उत्पादों से जुड़ी कंपनी फैब India की आरंभिक सार्वजनिक निर्गम आईपीओ के ज़रिए 4000 करोड़ रुपए जुटाने की योजना है। इसके लिए कंपनी ने शनिवार को बाज़ार नियामक सेबी के समक्ष आवेदन किया। भारतीय प्रतिभूति और विनियमन बोर्ड की मंजूरी के लिए पेश मसौदा प्रस्ताव के मुताबिक इस पेशकश में पाँच करोड़ रुपए के नए शेयर जारी किए जाएँगे।
महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की याद में हर साल 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाता है। इस साल 2022 में सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती मनाई जा रही है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविवार को नई दिल्ली में India गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की हेलोग्राम प्रतिमा का अनावरण करेंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल ने रविवार तेईस जनवरी को प्रेस कॉन्फ्रेंस पर कहा कि उन्हें सूत्रों से पता चला है कि प्रवर्तन निदेशालय दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन को गिरफ़्तार कर सकती है। देश के लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। इंटरनेट की दुनिया में नई क्रांतिकारी आने वाली है। जियो 5G network को बहुत जल्द भारत में शुरू करने जा रहा है। जियो पहले चरण में भारत के 1000 शहरों में 5G network उपलब्ध कराएगा। कंपनी पिछले लंबे वक्त से 5G testing कर रही है। जियो का दावा है कि उसका 5G पूरी तरह से स्वदेशी तकनीक पर आधारित है। प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और भारतीय रिज़र्व बैंक के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन ने रविवार को कहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में कुछ चमकीले तो कई काले धब्बे हैं और सरकार को अपने खर्च का सावधानीपूर्वक लक्षित करना चाहिए ताकि कोई बड़ा घाटा ना हो। पूर्व उत्तर रेलवे प्रशासन ने नई रेलवे लाइन का नक्शा तैयार कर लिया है। भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है। संत कबीर नगर में उनतीस गाँव की पचहत्तर दशमलव एक तीन आठ हेक्टेयर भूमि चिन्हित कर ली गई है। रेलवे प्रशासन की पहल पर जिला प्रशासन ने अधिग्रहण की कार्रवाई शुरू कर दी है। सिद्धार्थनगर जिला प्रशासन ने भी भूमि अधिग्रहण के लिए अधिसूचना जारी कर दी है। प्रथम चरण में खिसराहा, बांसी, डुमरियागंज, उतरौला में भूमि का अधिग्रहण होना है। बांसी तहसील में कुल तिरानवे हेक्टेयर भूमि का अधिग्रहण किया जाना है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के कारण एक बार फिर स्थिति बिगड़ने लगी है। यहाँ संक्रमण के दैनिक मामलों की संख्या तेज़ी से बढ़ने लगी है। पिछले 24 घंटे में यहाँ साढ़े सात हज़ार से ज़्यादा मामले सामने आए हैं। पाकिस्तान के नेशनल कमांड और ऑपरेशन सेंटर ने रविवार को कहा कि पिछले 24 घंटे में कोविड 19 के सात हज़ार पाँच सौ छियासी ताजा मामले दर्ज किए गए हैं। चीन में कोविड 19 मामलों की संख्या को कम रखने और अर्थव्यवस्था के सुचारू ढंग से संचालन के वास्ते इस्तेमाल की जा रही कड़ी रणनीति से देश के लिए महामारी से बाहर निकलना कठिन हो सकता है। ज़्यादातर विशेषज्ञों का कहना है कि दुनिया भर में कोरोना वायरस अभी नहीं जा रहा है और उनका मानना है कि अंततः फ्लू की तरह बन सकता है, जो कि बना रहेगा, लेकिन टीकों के ज़रिए इसके खतरे को कम किया जा सकता है। सरकारी नौकरी की इच्छा रखने वाले उम्मीदवारों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने मध्य प्रदेश में assistant programme manager, public health manager, सामुदायिक प्रक्रिया सलाहकार, एमआईएस डेटा असिस्टेंट और फिजियोथेरेपिस्ट के पदों पर भर्ती के लिए योग्य उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। देश में बढ़ते कोरोना के मामलों के बीच ओमिक्रॉन वेरिएंट की कम्युनिटी स्प्रेड के संकेत भी मिल रहे हैं। कोविड 19 का ओमिक्रॉन वेरिएंट भारत में कम्युनिटी ट्रांसमिशन स्टेज में पहुँच गया है और इसका असर कई महानगरों में देखने को मिल रहा है, जहाँ नए मामले तेज़ी से बढ़ रहे हैं। यह जानकारी आईएनएसएचसीओजी ने अपनी ताजा बुलेटिन में दी है। साथ ही कहा है कि ओमिक्रॉन का संक्रमण सब वेरिएंट बी भी देश में मिला है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के राजपथ पर गणतंत्र दिवस की परेड के लिए फुल ड्रेस रिहर्सल चल रही है। आज फुल ड्रेस परेड रिहर्सल सुबह दस बज के बीस मिनट पर विजय चौक से शुरू होकर नेशनल स्टेडियम तक गई। गणतंत्र दिवस परेड को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने यातायात और सुरक्षा व्यवस्था को लेकर ट्रैफ़िक एडवाइजरी भी जारी कर दी है। भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुई कांग्रेस की पूर्व विधायक अदिति सिंह ने कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा को रायबरेली में उनके खिलाफ चुनाव लड़ने की चुनौती दी है। अदिति सिंह को कांग्रेस के गढ़ से भाजपा उम्मीदवार के रूप में नामित किया गया है। पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि रायबरेली अब कांग्रेस का गढ़ नहीं रहा, प्रियंका आ सकती है और चुनाव लड़ सकती है।
यूक्रेन संकट का असर अब दूसरे देश पर भी पड़ने लगा है। अमेरिका, ब्रिटेन, तुर्की सरीखे देशों ने जहां यूक्रेन को सैन्य साजो सामान उपलब्ध कराना शुरू कर दिया है, वहीं रूस ने यूक्रेन सीमा पर अपने लाखों जवान तैनात कर दिए हैं। साथ ही मित्र पड़ोसी देश बेलारूस के आसमान से अपने लड़ाकू विमान को उड़ा दबाव बना रहा है। एक लिहाज से देखें तो यूरोप, मध्य एशिया के तमाम देश रूस यूक्रेन के खिलाफ अपने अपने लिहाज से एकजुटता प्रदर्शित कर रहे हैं। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है मोनू कुमार, मोनू सिंह, संदीप कुमार पासवान, रोहित कुमार पासवान, अमृता कुमारी, मनोज कुमार, दीपक कुमार गुप्ता, सौरभ रविराज, अन्नपूर्णा किचन, दीपू कुमार, दीक्षा कुमारी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार देश भर में कोविड नाइन्टीन के बढ़ते संक्रमण को ध्यान में रखते हुए क्या भारत सरकार को वीकेंड लॉकडाउन जैसे सख्त नियमों को लागू कर देना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।